के बारे में बात करते हैं हमारे पास mostly जितने भी reactions हो रहे होते हैं वो क्या होते हैं जी हमारे पास basically collisions से related होते हैं यानि कि हम कहते हैं कि अगर हमारे पास reactions हमने लिये वे हैं तो उनके दर्मियान में क्या होंगी collisions होंगी तब हमारे पास reaction जो है वो proceed होता है ठीक है तो हम इसको जो है वो यहाँ पर relate कर लेते हैं collisions of reactants से ठीक है जितने जादा हमारे पास आप देखें concentration से क्या मुराद है कि एक हम लोग ने इस तरह का jar लिया जिसके अंदर हमारे पास य ही reactants बहुत ज्यादा है तो इसके हम बात करते हैं कि हमारे पास speed ज्यादा होगी क्योंके देखें कितने ज्यादा हमारे पास जो हैं इसके अंदर chemical species मौजूद है आडम हो सकते है molecules या कोई भी compound हो सकते है ठीक है अब आपस में क्या करेंगे ये इसके साथ ठीक है कॉलाइड करें ये इसके साथ करें इस तरह सी ये इसके साथ कॉलाइड करें ये इसके साथ जाके कॉलाइड करें तो आपस में ये बहुत ज़्यादा collisions create करेंगे तबकि यहाँ पर बहुत थोड़ी हो सकती है इसके साथ करेगा ये इसके साथ मतलब कि randomly एक दुर्शे के साथ होगी उतनी ही ज्यादा हम कहते हैं कि हमारे पास उस reaction की speed होगी ठीक है जिस तरह से अगर हम burning का process ले लेते हैं ठीक है तो हम atmosphere में करते हैं जिसमें 21% oxygen present है ठीक है अब यह भी क्या हो रहे हमारे पास burning का process भी एक chemical reaction है न तो हम कहते हैं कि 21% में तो हमारे पास क्या है oxygen की quantity इतनी ज्यादा नहीं है जबकि अगर हम pure oxygen का क्या करें एक हम chamber ले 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 और उसके अंदर burning का process करें किसी चीज़ को भी जलाएं तो क्या होगा वो बहुत effective होगा और बहुत ज्यादा हम कह सकते हैं कि हमारे पास उसकी speed क्या होगी ज्यादा होगी उस reaction की speed जो है वो क्या होगी ज्यादा होगी ठीक है as compared to 21% of oxygen के इसके इलावा अगर हम calcium carbonate ले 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 लेते हैं और उसके साथ हम क्या करते हैं acid को react करवाते हैं ठीक है और acid की quantities को हम change करते जाते हैं यानि कि पहले हमने क्या किया हमने half liter ले ले लिया फिर हमन जैसे जैसे amount इसकी vary कर रहे हैं तो हमार पास reaction जो है वो भी different होता जा रहे हैं तो यहाँ पर हम लिख देते हैं यहाँ हमने one liter लिया था ठीक है चलनok capital L लिख देते हैं और यहाँ पर half liter लिया था और यहाँ पर हमने क्या किया one liter ले लिया ठीक है तो one liter जब हम HCl लेते हैं और उसके साथ calcium carbonate को react करवाते हैं तो concentration देखें इसकी बढ़ा दी ना हमने तो इस तरह से जब हम उसकी varied amount को react करवाते हैं तो reaction की speed जो है वो different होती चले जाती है इसके इलावा अगर हम gases की बात करते हैं तो उसमें हमारा क्या concern होता है जी अगर यही हम बीकर इस तरह करें कि उपर जो है वो इनके piston रख दें इस तरह से ठीक है यानि कि इनके enclosure हमने कोई इस तरह से enclosure कर्क वगार उपर फिट कर दी है या हमने piston रख दी है तो इनको gases को अंदर से बाहर नहीं जाने दे रही तो अब यहां पर भी यही है कि जहां पर ज्यादा gas की concentration होगी या हम इस तरह से भी ले सकते हैं कि यही piston जो था वो हम क्या करें बहुत नीचे ले आए यानि कि इसको इतना compress कर दें और इसको नीचे तक लेते चल जाएं ठीक है यानि कि इन सब यह जो molecules हैं इनको हम क्या करन ले आएं ठीक है तो हमारे पस क्या हो यह वाले और नीचे आ जाएं ठीक है इस तरह से हमारे पास जो नीचे green color के हमारे पास atoms या molecules नजर आ रहे हैं वो और नीचे आ जाएं ठीक है तो एक दूसरे के करीब हम करते जा रहे हैं मतलब यह है कि हम इनका pressure क्या करते जा रहे हैं increase करते जा रहे हैं, तो इस तरह से हमें बता चला, कि gases के case में, जब हम pressure ज़्यादा करेंगे, तो उस reaction का rate ज़्यादा होगा, यह speed जो है, वो क्या होगी, increase हो जाएगी, ठीक है, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं, speed of reaction increases, किस तरह से जी, जब हम gases का pressure जो है, जिस तरह हम concentration को increase करते जाते हैं, हमारे पास, जो है, speed of reaction increase होती जाती है, ठीक है, तो यहाँ पर हम एक reaction अगर ले लें, ठीक है, यहाँ पर हम एक gaseous reaction ले लेते हैं, जिस पर हम किसको consider करेंगे, जी, हमारे पास NO gas होगी, ठीक है, और इसको हम react करवाएंगे, हाइरोजन के साथ, ठीक है, यहाँ पर हम लिखते हैं, कि हमने क्या ले ले ली, NO, two moles, ठीक है, और इसकी gaseous state हम mention कर देते हैं, इसको हम react करवाते हैं, किसके साथ, हम react करवाते हैं, two moles of H2 gas, ठीक है, अब देखें कि हमारे पास क्या है, initially four moles available हैं, इन दोनों के, ठीक है, यानि कि अगर हम reactant की बात करें, तो reactant हमारे पास four moles के साथ यहाँ पर present है, और जब हमारे पास product बनेगा, तो वो किस-किस चीज़ का बनेगा, हमारे पास product में बन जाएगी, two moles of water, ठीक है, two moles of H2O लिखते हैं, यहाँ पर हम, ठीक है, और यह क्या होगी, यह भी हमारे पास gaseous state में होगी, ठीक है, यह हमारे पास reaction कितने temperature पे होता है, 800 degree C पे हमें करना पड़ता है, तो हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर basically water की gas state, यहनिके steam की, ठीक है, उसके साथ हमारे पास क्या produce हो जाता है, product में nitrogen gas, हम लिखते हैं N2 gas, अब इस chemical reaction का rate, जो है, वो हम in terms of pressure के साथ लेते हैं, ठीक है, क्यूंकि हमारे पास gases है, ठीक है, तो हम gases के pressure से, जो है, वो, इसके rate को, जो है, प्रेशर, ठीक है, तो इसलिए, यहाँ पर हम unit देख रहे हैं, atmosphere पर minute हमने rate का unit लिखा है, ठीक है, तो यहाँ पर हम देखते हैं, कि अगर हम concentration, यह जो हमारे पास nitric oxide है, इस gas की हम क्या कर रहे हैं, जी, constant रख रहे हैं, ठीक है, mole पर, डियम क्यूब मैं ले रही हूँ, यहाँ पर, तो यहाँ पर हम लिखते हैं, 0.006, ठीक है, इसी तरह से हम, पहली तीन concentration as it is, इसी तरह से ले रहे हैं, ठीक है, यह हमने जो है, वो constant रखी हुई है, concentration nitric oxide की, लेकिन h2 की हम क्या कर रहे हैं, 0.01 लेते हैं, ठीक है, उसके बाद हम इसको twice कर देते हैं, ठीक है, और उसके बाद हम इसको क्या करते हैं, जी, एक और हम करते हैं, रेक्शन में, तो हम इसको क्या करते हैं, हम twice कर देते हैं, ठीक है, तो इससे हम देख रहे हैं, कि हमारे पास rate में क्या फर्क पड़ेगा, हम देखते हैं, कि हमारे पास rate पहले आता है, 0.025 atmosphere per minute, ठीक है, उसके बाद जब हम double करते हैं, H2 की, ठीक है, concentration को, जबके nitric oxide की हम constant रखते हैं, तो ये हमारे पास क्या होता है, जी rate भी double हो जाता है, 0.05 आ जाता है, ठीक है, और फिर हम जब thrice करते हैं, तो ये भी हमारे पास rate जो है, ये भी thrice हो जाता है, ठीक है, 0.075 हो जाता है, इसी तरह से अगर हम क्या करें, H2 की concentration हम क्या करें, constant रखें, यानि कि हम यहाँ पर रख लेते हैं, 0.009, mol per dm cube, यहाँ पर भी 0.009, और यहाँ पर भी 0.009, जबके अगर ह 0.001 से 0.002, ठीक है, और इसी तरह से 0.003, इसकी concentration की units हम ने उपर लिखे में हैं, ठीक है, अब इसकी thrice करने से हमारे पास rate जो first में हमने देखा था, हमारे पास क्या था, 0.001 और 0.009 इसकी concentration H2 की रखने से, और नाइट्रिक अक्साइड की 0.001 रखने से हमारे पास आया पास क्या आजाती है, इसकी concentration भी हम देख लेते हैं, हमारे पास यह twice हो जाती है, यानिके 0.0063 into 2 करेंगे, तो हमारे पास क्या आजाता है, हम यह twice करते हैं, तो हमारे पास 0.0126 नहीं आ रहा, बलकि हम अब इसको क्या करेंगे, 0.0063 को अगर हम 4 times करें, तो हमारे पास 0.025 5 आता है, यानिके यहाँ पर कहने का मकसद यह है, कि हमारे पास जो rate है, nitric oxide के साथ, हमारे पास जब हम उसकी concentration को double करते हैं, तो 4 times increase होता है, ठीक है, और वो किस तरह से है जी, इसको भी हम देख लेते हैं, और यहाँ पर जब हम इसको thrice करते हैं, तो हमारे पास क्या होता है यह आ जाता है, 0.0569 times हमारे पास increase हो जाता है, rate जो हमारे पास directly proportional हो रहा है, जब हम increase कर रहे हैं, twice कर रहे हैं, तो twice हो रहा है, thrice कर रहे हैं, तो thrice हो रहा है, जब H2 की concentration है, तो rate directly proportional है, H2 की concentration के साथ, लेकिन यही rate जो हमारे पास क्या हो रहा है, हम जब double कर रहे हैं, अपनी NO की concentration तो वो हमारे पास क्या हो रहा है 4 times increase कर रहा है ठीक है तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि raise to the power 2 के साथ हमारे पास relate करता है यानि कि directly proportional है NO की concentration raise to the power 2 के अब इन दोनों को हम combine करते है तो हमारे पास इस तरह से आ जाएगा और जब हम proportionality sign को हटाएंगे तो rate is equals to हमारे पास यहाँ पर rate constant आ जाएगा H2 की हमारे पास power क्या आ रही है इसको हम देख लेते हैं जहाँ पर कुछ नहीं है तो वहाँ पर हम लिखते हैं 1 ठीक है और जब हम लिखते हैं nitric oxide की तो वो हमारे पास क्या आ जाती raise to the power 2 और जब हम दोनों को अगर equal करें तो दोनों को plus करें तो हमारे पास इसका जो इसके equation की according जो order बन रहा है वो हम कहते हैं जी third order ठीक है तो इस तरह से हमने यहाँ से यह देख लिया लेकिन बहुत सारे इस तरह के reactions होते हैं हमारे पास multi steps होते हैं तो इस तरह से हमने का यह third order इसका बनता है लेकिन बहुत सारे हमारे पास reaction इस तरह से होते हैं कि वो multi steps होते हैं लेकिन हमें यह mind में रखना चाहिए कि हमारे पास rate law वो हम balanced chemical equation से predict नहीं कर सकते हैं बलकि इस तरह से भी हमारे पास होते हैं more on effect of concentration on speed of reaction हमने यहाँ पर देखा कि हम एक रेक्टन की concentration को क्या करते हैं constant रखते हैं और दूसरे की increase करते हैं तो किस तरह से rate जह हो उसके साथ-साथ हमारे पास जह हो increase होता है तो यहाँ पर दोनों से हमने देखा कि दोनों की जब हम concentration को increase कर रहे होते हैं तो rate हमारे पास क्या होता है increase होता है हम किसी एक को constant रखे हैं उसकी concentration को constant रख रहे हो या किसी दूसरे की concentration को constant रख रहे हो और इसकी जैसे NO की हमने amount को concentration को increase किया था ठीक है तो इस तरह से concentration पे हमारे पास speed of reaction जो है वो बहुत depend कर रहा होता है तो यह हमने देखा more on effect of concentration on speed of reaction